Hello everyone, welcome to our channel. तो जैसा कि आपको पता है, टर्म फर्स्ट के लिए CBSE ने आपके सैम्पल पेपर रिलीज़ कर दिए हैं। तो आज हम क्लास टेंथ का साइंस का पेपर सॉल्व करेंगे। So let's start the video. तो चलिए देखते हैं हमें इस पेपर को सॉल्व करने के लिए कितना टाइम मिलने वाला है। यहाँ पे मेंशन है कि टाइम अलाउड 90 मिनट्स, हमें टोटल 90 मिनट्स मिलेंगे, यानी वन एंड हाफ आवर मिलेंगे आपको पेपर सॉल्व करने के लिए, जो कि सफिशिएंट है। तो आप अपने जर्नल इंस्ट्रक्शंस रीड करते हैं। क्वेश्चन पेपर में थ्री सेक्शंस होंगे, जिसमें हमारा सेक्शन ए जो होगा उसमें ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस होंगे, जिसमें हमें सिर्फ ट्वेंटी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आने हैं। फिर हमारा सेक्शन बी है, इसमें भी सेम ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस होंगे, बट आपको सिर्फ ट्वेंटी क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। एंड देन सेक्शन सी में ट्वेल्व क्वेश्चंस होंगे, जिसमें से हमें टेन क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। जो हमारा फर्स्ट सेक्शन होगा यानी सेक्शन ए, इसमें सिंपल एमसीक्यू टाइप्स के क्वेश्चंस आएंगे। सेक्शन बी में असर्शन रीजन टाइप के एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे एंड सेक्शन सी में केस स्टडी के क्वेश्चंस होंगे। इसमें आपको तीन केस स्टडी मिलेंगे, एक बायो का होगा, एक फिजिक्स का एंड एक केमिस्ट्री का। तो चार चार क्वेश्चन होंगे ईच केस स्टडी से, जिसमें आपको सिर्फ दस क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। हमारा फिर फिफ्थ पॉइंट है, all questions carry equal marks, सारे क्वेश्चन इक्वल मार्क्स के होंगे। And then there is no negative marking, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा सेक्शन ए है, इसमें जैसा कि मैंने अभी आपको बताया चौबीस क्वेश्चन होंगे, बट आपको सिर्फ ट्वेंटी क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं। एंड फिर इसमें एक चीज़ और लिखी है, first attempted twenty question would be evaluated. अगर आपने गलती से सारे क्वेश्चन कर दिए हैं या ये सोच के चौबीस के चौबीस क्वेश्चन कर दिए हैं कि जो ठीक होंगे बीस क्वेश्चन उनके मार्क्स आपको मिल जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। आपके सिर्फ शुरू के बीस क्वेश्चन ही चेक होंगे। तो चलिए अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Reema took five M L of lead nitrate solution in a beaker and added approximately four M L of potassium iodide solution to it. What would she observe? तो रीमा ने यहाँ पे five M L of lead nitrate लिया, लेड नाइट्रेट यानी P B N O two. Then उसने उसमें four M L of potassium iodide solution mix किया, पोटेशियम आयोडाइड यानी के आई। तो इनमें से क्या रिजल्ट वो ऑब्जर्व करेगी?
अब पोटेशियम रिएक्टिविटी सीरीज में लेड से ऊपर आता है, means potassium is more reactive than lead, तो पोटेशियम नाइट्रेट बना लेगा और लेड आयोडाइड बन जाएगा। यानी हमारी रिएक्शन कुछ इस तरह से होगी, P B N O two plus K I gives K N O three plus P B I. तो ये एक डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। के एन ओ थ्री सॉल्यूबल है वाटर में, बट पी बी आई एक ब्राइट येलो कलर का पी पी टी है। तो हमें इस रिएक्शन में एक येलो कलर का प्रेसिपिटेट मिलेगा। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक हमें ये एक्सपेरिमेंट दे रखा है, इसमें हमें गैस ए को आइडेंटिफाई करना है। बेसिकली ये पिक्चर आपकी एनसीईआरटी की बुक से ही है। एंड इन दिस पिक्चर एक टेस्ट ट्यूब है एंड उसमें जिंक ग्रेन्यूल्स हैं एंड डाइल्यूटेड सल्फ्यूरिक एसिड है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। अब जब मेटल्स को एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो एक सॉल्ट बनता है और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है, ये तो हम सबको पता है। तो हमारी रिएक्शन होगी zinc plus H two S O four gives Z N S O four plus H two. तो जिंक हमारा एक मेटल है, अगर इसे हम एसिड के साथ रिएक्ट करेंगे तो हमारा ये सॉल्ट बनेगा जो कि Z N S O four है और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी। तो इस एक्सपेरिमेंट में हमारी गैस ए है हाइड्रोजन गैस, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब अगर हमें ये रिएक्शन याद नहीं है तो हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? तो अब हम देखते हैं ये जो एक्सपेरिमेंट का सेटअप दे रखा है इसे, अगर हम इस एक्सपेरिमेंट को देखें तो ये रिएक्शन इस टेस्ट ट्यूब में हो रही है, इसका माउथ एक कॉर्क से बंद कर रखा है जैसा कि हम फिगर में देख सकते हैं, ताकि जो गैस रिलीज हो रही है वो एक्सकेप ना हो जाए, यानी एयर में जाके मिक्स ना हो जाए। एंड फिर इसे डिलीवरी ट्यूब से, ये जो हमारी ये डिलीवरी ट्यूब दे रखी है, इससे एक सॉफ्ट सॉल्यूशन में ट्रांसफ़र किया है। तो अब ये अगर सॉफ्ट का सॉल्यूशन है तो अब होगा क्या, इसमें बबल्स बनेंगे, जैसे कि ये बबल्स यहाँ पे उठते हुए दिख रहे हैं हमें। तो अगर हम इन बबल्स के पास अगर जलती हुई कैंडल लेके जाएँगे तो ये गैस पॉप साउंड के साथ जल रही है। तो जैसा कि हम जानते हैं सिर्फ एक ही गैस पॉप साउंड के साथ जलती है जो कि हाइड्रोजन गैस, तो उससे भी हमारा आंसर ऑप्शन बी ही होगा, हाइड्रोजन। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है which of the following combination are correct. हमें ये चार कॉम्बिनेशन दे रखे हैं, इसमें से बताना है कौन सा कॉम्बिनेशन करेक्ट है, करेक्ट वाला ऑप्शन बताना है। तो जैसा कि इस फिगर में दे रखा है, अगर मेटल डाइल्यूट एच सी एल के साथ रिएक्ट करेगा तो एक मेटल सॉल्ट बनेगा और एक गैस रिलीज होगी। कौन सी गैस रिलीज होगी? जैसा कि हमें पता है लास्ट क्वेश्चन में हमने देखा हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी।
तो अब हमारे ऑप्शंस देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन कॉपर जब डाइल्यूट एचसीएल के साथ रिएक्ट करता है तो गैस इवॉल्व हो रही है, बट असल में अगर कॉपर डाइल्यूट एचसीएल के साथ रिएक्ट करेगा तो वो रिएक्शन आगे होगी ही नहीं, वो रिएक्शन पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि मेटल जब एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो जो एसिड का हाइड्रोजन होता है उसे डिस्प्लेस करते हैं एंड वो हाइड्रोजन एच टू गैस की फॉर्म में रिलीज हो जाता है। लेकिन कॉपर के केस में ऐसा नहीं होगा, क्योंकि कॉपर रिएक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन के नीचे आता है, so it can displace hydrogen. अब ज़्यादा रिएक्टिव है तभी तो वो लेस रिएक्टिव को डिस्प्लेस करेगा, बट कॉपर हाइड्रोजन से कम रिएक्टिव है इसलिए उसको डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा। तो हमारा फर्स्ट वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट। अगर एफ ई यानी आयरन डाइल्यूट एच सी एल के साथ रिएक्ट करता है तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी, तो ये सही है। अगर आयरन एच सी एल के साथ रिएक्ट करेगा तो वो F E C L two बनाएगा और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो जाएगी, तो ये हमारा ऑप्शन सही है। नेक्स्ट चलते हैं मैग्नीशियम। अगर मैग्नीशियम डाइल्यूट एच सी एल के साथ रिएक्ट करेगा तो same reaction M G C L two बनेगा और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। एंड लास्ट जिंक अगर डाइल्यूट एच सी एल के साथ रिएक्ट करेगा तो Z N C L two बनेगा और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी, तो ये वाला ऑप्शन भी हमारा सही है। तो इसका मतलब हमारे सेकंड एंड फोर्थ ऑप्शन सही है, तो ये वाला ऑप्शन हमें सेकंड और फोर्थ मिलेगा ऑप्शन डी में, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following correctly represent a balanced chemical equation. इनमें से हमारे जो चार ऑप्शन दे रखे हैं इसमें से बैलेंस्ड इक्वेशन कौन सी है? तो अगर हम फर्स्ट ऑप्शन देखें तो एफ ई, इधर यहाँ पे एफ ई की एक एटम है एंड इधर एफ ई के तीन एटम है, तो ये वाली बैलेंस नहीं है। सेकंड ऑप्शन पे चलते हैं, यहाँ पे एफ ई के तीन एटम है, यहाँ भी एफ ई के तीन एटम है। हाइड्रोजन के यहाँ पे four into two eight atom है, यहाँ पे भी एट एटम है। ऑक्सीजन के फोर एटम, तो इसका मतलब ये वाली बैलेंस्ड है। आगे चलते हैं, यहाँ एफ ई के थ्री एटम है, यहाँ पे भी, बट यहाँ पे ऑक्सीजन बैलेंस नहीं है तो ये वाला गलत हो जाएगा। एंड हमारा ऑप्शन फोर्थ देखें तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें हाइड्रोजन बैलेंस नहीं है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The graph given below depicts a neutralization reaction. Neutralization reaction होती क्या है? इसमें एसिड और बेस मिला के सॉल्ट और वाटर बनाते हैं। ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, यानी जब ये रिएक्शन होती है तो हीट इवॉल्व होगी। तो इसमें pH of solution change as we added excess of acid. अगर हम एक्सेस ऑफ एसिड, एक्सेस मतलब अगर एसिड डालते ही जाएं, बेस में डालते ही जाएं, तो पीएच एसिडिक होगा जैसे हमें ग्राफ में शो कर रखा है। तो हमारा क्वेश्चन इसमें पूछा क्या है, क्वेश्चन है which letter denotes the area of graph where both acid and salt are present. हमें A B C D four parts में से हमें वो पार्ट बताना है जिसमें एसिड और सॉल्ट दोनों प्रेजेंट हैं। अब ग्राफ में एक्स एक्सिस एसिड की वॉल्यूम को बता रहा है और वाई एक्सिस सॉल्यूशन के पीएच को डिनोट कर रहा है। तो हमें अब इस ग्राफ पे ऐसा एरिया डिनोट करना है जहाँ पे एसिड और सॉल्ट दोनों ही प्रेजेंट हों। स्टार्टिंग में हम एक एल्कली यानी बेस लेकर चल रहे हैं जिसका पीएच 14 है। अब हमने एसिड डालना शुरू किया है एंड अब हम जितना एसिड डाल रहे हैं वो उतने ही बेस को न्यूट्रलाइज कर देगा, यानी न्यूट्रलाइज करके सॉल्ट बना देगा। तो यहाँ पे बेस न्यूट्रलाइज हो रहा है, मतलब बेस वीक होता जा रहा है। अब उसका पीएच कम होता रहेगा। अब पीएच कम होते होते हम पॉइंट सी पे आ गए। ये जो सी पॉइंट है ये एरिया ऑलमोस्ट सेवन पीएच पे आ रहा है, मतलब हमारा सॉल्यूशन न्यूट्रल हो चुका है, that is acid and base दोनों प्रेजेंट हैं। एसिड ने बेस को कंप्लीटली न्यूट्रलाइज कर दिया, बट हम अब भी एसिड डालते जा रहे हैं तो सॉल्यूशन का पीएच और कम हो जाएगा। तो जो एसिड ने बेस को न्यूट्रलाइज करके सॉल्ट बनाया था वो तो प्रेजेंट होगा ही होगा और उसके साथ एसिड की क्वांटिटी भी बढ़ती जाएगी। तो जो पॉइंट डी है इस पे सॉल्ट और एसिड दोनों प्रेजेंट होंगे, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसे हम इस तरह से भी समझ सकते हैं कि जो हमारा पॉइंट ए है यहाँ पे पीएच 14 है, यानी सिर्फ बेस यहाँ पे प्रेजेंट है, एसिड अभी डालना स्टार्ट भी नहीं किया। फिर हम पॉइंट बी पे आ गए जहाँ पे पीएच कम होना स्टार्ट हो गया, यानी सॉल्ट तो प्रेजेंट होगा यहाँ पे पर एसिड प्रेजेंट नहीं होगा क्योंकि एसिड ने बेस को न्यूट्रलाइज करके सॉल्ट बना दिया। अब अगर हम पॉइंट सी पे आ गए, यहाँ पे सॉल्यूशन न्यूट्रल हो गया, तो यहाँ पे सिर्फ सॉल्ट प्रेजेंट होगा, एसिड प्रेजेंट नहीं होगा। बट अगर हम पॉइंट डी को देखें तो यहाँ पे सॉल्ट तो प्रेजेंट होगा ही होगा, बट एसिड भी प्रेजेंट होगा क्योंकि इसका पीएच सेवन से बहुत कम आ रहा है। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। In the reaction of iron with copper sulphate solution, तो यहाँ पे कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन की रिएक्शन दे रखी है आयरन से, C U S O four plus F E gives C U plus F E S O four. Then हमसे पूछा गया है which option in the given table correctly represent the substance oxidise and reducing agent. तो हमें इनमें आइडेंटिफाई करना है इस रिएक्शन में कौन सा सब्सटेंस तो ऑक्सीडाइज हुआ और कौन रिड्यूसिंग एजेंट है। अब what is reducing agent? Reducing agent होता क्या है? जो दूसरे कंपाउंड को रिड्यूस कर दे और खुद का उसका ऑक्सीडेशन हो जाए।
एंड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होते हैं? जो दूसरे कंपाउंड को ऑक्सीडाइज करे और खुद उसका रिडक्शन हो। तो ऑक्सीडेशन होता क्या है? एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, या फिर हम उसको कह सकते हैं कि ऑक्सीडेशन स्टेट का बढ़ जाना। तो, तो अगर हम ऑक्सीडेशन स्टेट देखें इन कंपाउंड की, तो यहाँ पे सी यू की ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी प्लस टू, सल्फर की हो जाएगी माइनस टू और आयरन की हो जाएगी ज़ीरो। तो अब रिएक्शन होने के बाद यहाँ पे सी यू की ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई ज़ीरो, आयरन की हो गई प्लस टू और सल्फर की सेम रहेगी माइनस टू। तो यहाँ पे किसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ी है? आयरन की यहाँ पे ज़ीरो थी, ज़ीरो से बढ़ के प्लस टू हो गई। तो ऑक्सीडेशन किसका हुआ? आयरन का। अब जिसका ऑक्सीडेशन होता है वही रिड्यूसिंग एजेंट होता है। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आयरन का ही ऑक्सीडेशन हुआ है और आयरन ही रिड्यूसिंग एजेंट है। आगे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है chemical reaction between copper and oxygen can be categorised as. अगर हम कॉपर और ऑक्सीजन की केमिकल रिएक्शन कराएँ तो इनमें से कौन सी रिएक्शन होगी वो? डिस्प्लेसमेंट, डिकम्पोजिशन, कॉम्बिनेशन या डबल डिस्प्लेसमेंट। तो देखते हैं, जो हमारा कॉपर है वो एक मेटल है। अगर हम मेटल की ऑक्सीजन से रिएक्शन कराएँगे तो मेटल ऑक्साइड बनेगा यानी सी यू ओ। तो ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन तो है ही नहीं, किसी ने किसी को डिस्प्लेस तो किया ही नहीं, तो ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन तो नहीं हो सकती। डिकम्पोजिशन रिएक्शन, डिकम्पोजिशन रिएक्शन वो होती है जिसमें एक सिंगल रिएक्टेंट टूटता है दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट्स में। Next combination reaction, combination reaction वो होती है in which reactant combine to form a single product. तो यहाँ पे दो रिएक्टेंट कंबाइन हो रहे हैं एक सिंगल प्रोडक्ट बनाने के लिए, तो हमारा आंसर ऑब्वियसली हो जाएगा ऑप्शन सी। आगे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं जिसमें हमें पेरेंट एसिड और पेरेंट बेस बताना है कैल्शियम कार्बोनेट का। कैल्शियम कार्बोनेट यानी सी ए सी ओ थ्री, तो ये सॉल्ट, तो आपको बताना है कौन से एसिड और कौन से बेस ने कंबाइन होके ये सॉल्ट बनाया है। तो हमारा ऑप्शन ए है एच सी एल और N A O H, H C L और एन ए ओ एच कंबाइन होके एन ए सी एल बनाते हैं, ना कि कैल्शियम कार्बोनेट। सेकेंड ऑप्शन है H two C O three and C A O H whole twice, carbonic acid and slaked lime, हाँ ये कंबाइन होके कैल्शियम कार्बोनेट बना सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन सी है H three P O three and C S O four, यहाँ पे कार्बन तो है ही नहीं तो कैल्शियम कार्बोनेट कैसे बनेगा। सेम ऑप्शन डी में भी कार्बन नहीं है तो कैल्शियम कार्बोनेट इससे भी नहीं बन सकता। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आगे चलते हैं, how will you protect yourself from heat generated while diluting a concentrated acid.
तो अगर हम एसिड को डाइल्यूट करते हैं तो वो एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी, यानी बहुत ज़्यादा हीट इवॉल्व होगी। तो अगर आप एसिड में पानी डालेंगे तो क्योंकि ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है तो काफ़ी ज़्यादा हीट रिलीज़ होगी एंड उसकी वजह से एसिड बॉयल करने लगेगा एंड स्पिल भी हो सकता है, वो हाथ पे एंड फेस को बर्न भी कर सकता है। तो इससे बचने के लिए हम पानी में एसिड डालते हैं। तो हीट रिलीज़ तो इस केस में भी होगी, पर जो हीट रिलीज़ होगी वो पानी उस हीट को एब्जॉर्ब कर लेगा, तो मिक्सचर हमारा बॉयल नहीं होगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हम एसिड को पानी में डालेंगे विथ कांस्टेंट स्टिरिंग। स्टिर हम इसलिए करते हैं ताकि जो हीट है पानी में इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। आगे चलते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है why is it important to balance a skeletal chemical equation. किसी भी केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? तो हमारे ऑप्शन है to verify the conservation of energy, नहीं, एनर्जी को कंजर्वेट करने के लिए नहीं। To verify the law of constant proportion, no. To verify the conservation of mass, हाँ, ये हमारा ऑप्शन होगा। हम जो केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करते हैं वो कंजर्वेशन ऑफ मास को वेरीफाई करने के लिए, क्योंकि mass neither can be created और nor be destroyed in a chemical equation. So that is it for today. आगे के क्वेश्चन करेंगे हम नेक्स्ट पार्ट में। Thanks for listening.